फाइनली 2022-23 का budget आ चुका है और इसमें हमारी गवर्नमेंट तकरीबन 39 lakh forty four thousand nine hundred nine crore साल 2022-23 के फाइनेंशियल ईयर में खर्च करने वाली है। और अब हम क्रिप्टो करेंसी की बात करें तो इससे पहले ऐसी न्यूज़ आ रही थी कि गवर्नमेंट शायद क्रिप्टो पर बैन लगा दे, लेकिन budget के time finance minister nirmalasitharaman ji ने क्रिप्टो को एक डिजिटल एसेट बताया और साथ में क्रिप्टो करेंसी पे होने वाले प्रॉफिट पर गवर्नमेंट ने 30% टैक्स लगाने की बात की है और साथ में एक परसेंट टी डी एस भी चार्ज किया जाएगा। मतलब अगर आपने क्रिप्टो में इन्वेस्ट किया है तो उससे पहले होने वाले प्रॉफिट में जब आप उसको क्रिप्टो को वापस करेंसी में कन्वर्ट करोगे उस टाइम पे जितना आपका प्रॉफिट होगा उसका 30% आपको गवर्नमेंट को ऐसे टैक्स पे करना पड़ेगा। अभी भी गवर्नमेंट क्रिप्टो करेंसी को लीगल नहीं बनाया है, लेकिन गवर्नमेंट के इस मूव से ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि आने वाले टाइम में गवर्नमेंट शायद इसको लीगल बना दे और साथ ही में इस साल के अप्रैल मंथ में rbi अपना खुद का डिजिटल रूपी भी लॉन्च करने वाली है। अगर गवर्नमेंट क्रिप्टो करेंसी को legalize करती है तो इसको कौन रेगुलेट करेगा, क्रिप्टो एक्सचेंज को कौन रेगुलेट करेगा, ऐसे और भी क्वेश्चन खड़े होते हैं। तो जुड़े रहिए हमारे साथ जानने के लिए। और अगर आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आए तो इसको like, share और subscribe ज़रूर करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।